नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे channel the haunted earth India में। दोस्तों, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए the haunted earth India को और बगल में बने घंटे के आइकन को दबाना बिल्कुल भी न भूलें, जिससे कि हमारे आने वाले सभी नोटिफिकेशन आपको यूं ही मिलते रहें। दोस्तों, आज हम बात करने जा रहे हैं सपनों के फल के बारे में। दोस्तों, जैसा कि हम सब जानते हैं कि दुनिया में कोई भी ऐसा इंसान नहीं है जिसे सपने ना आते हों, और हम सपने में अलग अलग तरीके की बहुत सारी चीजें देखते हैं। स्वप्न ज्योतिष के अनुसार नींद में दिखाई देने वाले हर सपने का एक खास फल होता है। यहाँ हम आपको कई सपनों के स्वप्न ज्योतिष के अनुसार संभावित फल बताने जा रहे हैं। दोस्तों, जो सपने छूट जाएंगे उनको हम अगले एपिसोड में शामिल करेंगे। तो दोस्तों, आइए शुरू करते हैं। जब हम आंखों में काजल लगना देखते हैं तो हमें शारीरिक कष्ट होने की संभावना होती है। स्वयं के कटे हाथ देखना, अगर हमने खुद के कटे हाथ सपने में देखा है तो किसी निकट परिजन की मृत्यु के संकेत बनते हैं। अगर सूखा हुआ बगीचा हमने देखा है तो इसका मतलब कष्टों की प्राप्ति होगी। यदि मोटा बैल देखा है तो अनाज सस्ता हो जाएगा। पतला बैल अगर देखा है तो अनाज महंगा हो जाएगा। यदि सपने में हमने भेड़िया देखा है तो दुश्मन से डर लगेगा। किसी राजनेता की मृत्यु यदि हम देखते हैं तो देश में समस्या होने की संभावना बन जाती है। पहाड़ हिलते हुए देखना अर्थात किसी बीमारी का प्रकोप होना। पूड़ी खाना, यदि सपने में हमने पूड़ी खाई है तो हमें प्रसन्नता का समाचार मिलता है। तांबा देखना, यदि सपने में तांबा दिखाई देता है तो किसी गुप्त रहस्य का पता लगना संभव है। पलंग पर सोना, सपने में अगर पलंग पर सोना दिखाई देता है तो गौरव की प्राप्ति होने की संभावना बन जाती है। थूक देखना अर्थात परेशानी में पड़ना। हरा भरा जंगल देखना, इसका मतलब है कि प्रसन्नता मिलने वाली है। यदि स्वयं को उड़ते हुए हम सपने में देखते हैं तो निश्चित तौर पर किसी मुसीबत से छुटकारा पाने का संकेत होता है। यदि स्वप्न में छोटा जूता पहनना देख रहे हैं तो किसी स्त्री से झगड़ा होने की संभावना बन जाती है। किसी से लड़ाई करने का स्वप्न अगर देखा है तो प्रसन्नता प्राप्त होना संभावित है। यदि स्वप्न में लड़ाई में मारे जाना दिखाई देता है तो निश्चित तौर पर राज प्राप्ति के योग बनते हैं। यदि हम स्वप्न देख रहे हैं और उसमें चंद्रमा को टूटते हुए देखते हैं तो कोई समस्या आने वाली होती है।
और अगर चंद्र ग्रहण देखा है तो किसी रोग का होना अवश्यंभावी हो जाता है। यदि स्वप्न में चींटी दिखाई देती है तो हम किसी समस्या में पड़ना शुरू हो जाते हैं। यदि चक्की देखी है तो शत्रुओं से हानि होना निश्चित है। यदि स्वप्न में दांत टूटते हुए दिखाई देते हैं तो मान लीजिए कि समस्याओं में वृद्धि होने वाली है। और अगर स्वप्न देखते समय खुला दरवाजा देखा है तो निश्चित तौर पर किसी व्यक्ति से मित्रता जरूर होगी। और अगर बंद दरवाजा देखा है तो बच के रहिएगा, धन की हानि होना निश्चित है। यदि स्वप्न में खाई दिखाई दे रही है तो धन और प्रसिद्धि की प्राप्ति अवश्य होती है। और यदि धुआं दिखाई दिया है तो यदि व्यापार करते हैं तो हानि होना संभावित है। भूकंप अगर आता हुआ दिखाई देता है तो सावधान हो जाइए, संतान को कष्ट होगा। और अगर सुराही देखी है तो बुरी संगत से बचना शुरू कर दीजिए, क्योंकि उससे हानि होना निश्चित है। यदि स्वप्न में चश्मा लगाना दिखाई दिया है तो ज्ञान का बढ़ना निश्चित है। और अगर दीपक जलता हुआ दिखता है तो निश्चित तौर पर आपके लिए नए अवसर जरूर बनेंगे। और अगर आसमान में बिजली दिखाई दी है तो कार्य व्यवसाय जो भी आप करते हैं उसमें स्थिरता जरूर आएगी। और अगर मांस दिखाई दिया है तो आकस्मिक धन लाभ अवश्य होगा। और यदि आपने विदाई समारोह देखा है तो धन संपदा में वृद्धि होगी। और यदि टूटा हुआ छप्पर देखा है तो गड़े हुए धन के प्राप्ति के योग बनते हैं। और यदि आपने स्वप्न में पूजा पाठ करते हुए देखा है तो समस्याओं का अंत जरूर होगा। दोस्तों, ये कुछ स्वप्न थे और इनके संभावित निष्कर्ष क्या हो सकते हैं वो हमने आपको बताया है। और भी बहुत सारे स्वप्न हैं, इनके बारे में हम अगले एपिसोड में आपको बताएंगे कि उन स्वप्नों को देखने से कौन से फल की प्राप्ति हो सकती है। दोस्तों, बहुत सारी कहानियों के बाद हमने सोचा कि हम आपके लिए कुछ अलग तरीके के वीडियो लेकर के आए, इसलिए हमने इस वीडियो को बनाया है। और यदि आपको वीडियो अच्छा लग रहा है तो वीडियो को लाइक शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए। बगल में बने बेल आइकन को जरूर दबाइए। हम कोशिश करेंगे कि जल्द ही आपके लिए एक नई डर से भरी हुई हॉरर स्टोरी लेके आए। तब तक के लिए आप स्वस्थ रहें, खुश रहें। Thank you.